Welcome to my channel Cookingpassion11। आज मैं बनाने जा रही हूँ chicken cheese sandwich. ये बच्चों को बहुत पसंद आता है, बड़े भी इसे शौक से खाना पसंद करते हैं और ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। ये हेल्दी इसलिए है क्योंकि इसमें वेजिटेबल्स भी है, chicken भी है और cheese भी है। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की कोई भी नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे। Chicken cheese sandwich बनाने के लिए मैं ली हूँ 200 ग्राम chicken. इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसमें हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करूँगी। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। वन टीस्पून लहसुन अदरक पेस्ट और हाफ कप पानी ऐड कर दूँगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए पका लूँगी। ये देखिए, ये chicken का पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है और ये अच्छे से पक भी चुका है। अब मैं इसके टुकड़े कर लूँगी इस तरह से। अब मैंने यहाँ पे लिया है हाफ कप शिमला मिर्च, जिसे मैंने चॉप कर लिया है, और हाफ कप गाजर, इसे भी मैंने चॉप कर लिया है। ये एक प्याज है मीडियम साइज़ का, जिसे मैंने चॉप कर लिया है। अब मैं कुछ मसाले ले लूँगी। यहाँ पे हाफ टी स्पून Garam Masala पाउडर है, half teaspoon White Paper Powder है जिसे दखनी मिर्च भी बोलते हैं, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर है, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर है। एक कढ़ाई में मैंने 2Tbs तेल लिया है। तेल को अच्छे से गर्म कर लूँगी। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं प्याज ऐड कर दूँगी। प्याज को 2-3 मिनट के लिए फ्राई कर लें। प्याज फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें वेजिटेबल्स ऐड कर दूँगी। वेजिटेबल्स को भी 2 मिनट के लिए फ्राई करूँगी। 2 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। गैस के फ्लेम को मैंने मीडियम पे कर दिया है। अब मैं सारे मसालों के साथ में वेजिटेबल्स को 2-3 मिनट के लिए भून लूँगी। 2-3 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें chicken ऐड कर दूँगी। अब chicken को भी 3-4 मिनट के लिए भून लूँगी। 3-4 मिनट हो चुके हैं। Chicken भी हमारा भून चुका है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी। यहाँ पे मैंने लिया है Bread के स्लाइसेस और cheese को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब मैं एक Bread के ऊपर इस तरह से chicken को रख लूँगी। ये देखिए, ये इस तरह से आप सब तरफ chicken रख लें। अब मैं इसमें ग्रेट किया हुआ cheese ऐड कर दूँगी। ये देखिए, ये इस तरह से cheese को भी इस तरह से रख लें। आप जितना cheese खाना पसंद करते हैं आप उस तरह से ले लें, आप अपने हिसाब से।
Cheese मैंने डाल दिया है। अब मैं इसमें दूसरे Bread को इसके ऊपर इस तरह से प्रेस कर लूँगी। सेम प्रोसेस में दूसरा भी करूँगी। पहले Bread के ऊपर chicken रखूँगी, फिर Cheese रखूँगी, फिर उसके बाद दूसरा Bread को इसके ऊपर प्रेस कर दूँगी। अब मैं फ्राई पैन गर्म कर ली हूँ और Bread के ऊपर दोनों साइड Butter लगा दूँगी। उसके बाद धीरे धीरे फ्राई पैन के ऊपर sandwich को इस तरह से रखें। सेम तरीके से दूसरा sandwich भी रखें। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम पे रखा है। अब मैं इसे एक मिनट के बाद पलट लूँगी। धीरे धीरे इसे पलटें। अब मैं इसे दो तीन मिनट तक पकने के लिए छोड़ दूँगी। दो तीन मिनट हो चुका है। अब मैं इसे फिर से पलट लूँगी। ये देखिए, एक साइड अच्छे से पक चुका है। अब दूसरे साइड भी इसी तरह से पका लूँगी। ये इस तरह करने से Cheese अच्छे से मेल्ट हो जाता है। मैंने इसे एक बर्तन में निकाल लिया है। अब मैं इसे कट कर लूँगी। ये हमारा chicken cheese sandwich बनकर तैयार है। आपको मैं इसे दिखाती हूँ। Cheese कितने अच्छे से मेल्ट हुआ है। दूसरा भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए। तो है ना बनाना आसान। आप भी chicken cheese sandwich की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। अगर मेरी chicken cheese sandwich की रेसिपी आप सबको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.